सीमा और सचिन आज इस वीडियो में दोस्तों बहुत ही मस्त वीडियो होने वाला है सीमा और सचिन से रिलेटेट वीडियो सीमा जी और सचिन दोनों लोग शायरी सुनाएंगे और उस शायरी का जबाब हमसे आप सुनेंगे मूह तोड़ जबाब मस्त ही वीडियो होने वाला सीमा और सचिन की शायरी सुनने का मज़ा देखते। मोज़ा सुनते हैं सचिन की शायी जी आप तयार हुगए। मुथोड़ जवाब को आप शायरी शुरू की और आप लोग तयार हो जाएं भवाई शायरी सुने के लिए। आलू भरा पराठा, फानी भरा गिलास, सीमा तिरी आद में, भूक लगे न प्यास तो दोस्तों आपने सुन लिया सचिन का शायरी, अग उसका जवाब सुनिये हमसे, मूँ तोड जवाब भाई अगर शायरी अच्छा लगे तो कॉमेंट बोक्स में भाई ज़रूरी लिखना और चैनल को सब्सक्राइब तो भाई करना ज़रूरी है आलू भरा फराठा, साथ में बकरे की चाप, बेटे के उम्र के लड़के को बनाया बच्चों का बाप तो दोस्तों आईए चलते हैं अब सीमा की तरफ और सीमा से सुनते हैं शायरी भाई सीमा सचिन का तो शायरी आपने सुन लिया अब आईए चलते हैं सीमा की तरफ आप सुनए अपनी शायरी का जबाब दोस्तों आपने सीमा का शायरी सुना अब इस शायरी का जवाब सुनिए हैदर ने तुझे दिल दिया बड़ी अदाकारी के साथ उस दिल को भी खा गई नहारी के साथ क्या बात है सर क्या बात है तो सचिन भाई आपका शेर एक और बहुती फेमस चला है डबबे पे डबबा वाला तो उस शेर को भी सुनाईए और उसका जबाब देते हैं भाई जबर जस्त जबाब देंगे मूँ तोड जबाब देंगे दोस्तों आप लोगों को शेर अगर अच्छा लगे तो कॉमेंट में जरूर लिखिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत मुरिए तो तैयार हो जाई भाई लोग और सचिन जी आप अपना शायरी सुनाईए डबबे पे डबबा वाला डबबे में केक मेरी सीमा लाखों में तो दोस्तों इस शेर का जवाब अब हम से सुनिए डबबे में डबबा डबबे में मिठाई मा के उम्र की आउरत को बना ली अपनी लुगाई दोस्तों अब हर बार की तरह आखिर में एक और सवाल आप लोगों से है जिन लोगों का घर पार्क के सामने होता है उसे कैसे कहा जाता है पार्क के सामने घर है या घर के सामने पार्क है कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखें दोस्तों ठीक है और हमारा ये वीडियो कोमेडियन कैसा लगा चैनल को सब्सक्राइब ने किये तो सब्सक्राइब कर लीजिए कलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में फिर मिलते हैं कुछ ऐसे ही वीडियो लेकर